हेलो स्टूडेंट्स, आपका ICIT online classes में मैं संतोष कुमार गुप्ता बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज से मैं एक नया tutorial स्टार्ट कर रहा हूँ, Office, माइक्रोसॉफ्ट Office. तो हम लोग एम एस Office के बारे में जानेंगे कि ये क्या है और आपको वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट की पूरी वीडियो दी जाएगी, tutorial दी जाएगी। तो फिलहाल आज का जो वीडियो है इसमें हम लोग ये जानने वाले हैं कि ये माइक्रोसॉफ्ट का जो प्रोडक्ट है Office, आखिर ये किस यूज़ में आता है, इसका परिचय आज हम लोग लेने वाले हैं। तो देखिए, आपका जो माइक्रोसॉफ्ट Office होता है इसके अंतर्गत बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं और इन एप्लीकेशनों को हम लोग प्रयोग में लाते हैं Office से संबंधित समस्याओं को हल करने के लिए। जितने भी एप्लीकेशन इसके अंदर उपलब्ध होते हैं सबका एक अपना अलग उद्देश्य होता है और वो किसी एक खास सुविधा के लिए यूज़र के लिए बनाए गए हैं। उदाहरण के रूप में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, इसका प्रयोग किया जाता है डॉक्यूमेंट बनाने के लिए। पावर पॉइंट का यूज होगा प्रेजेंटेशन बनाने के लिए। आउटलुक का यूज होगा ईमेल या इससे रिलेटेड कामों को मैनेज करने के लिए, और ऐसे और भी इसके अंतर्गत ऐप आते हैं, उनके अलग-अलग टास्क होते हैं। तो ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि माइक्रोसॉफ्ट Office जो है ये एक ग्रुप है, समूह है, इनमें बहुत सारे Office से रिलेटेड एप्लीकेशंस होते हैं। हर Office के एप्लीकेशन का अपना-अपना अलग-अलग टास्क होता है, तो उसको कराने के लिए अलग-अलग ऐप इसके अंतर्गत मिलेंगे, जैसे Word, Excel, PowerPoint, Outlook, Access, ये सारे इसके अंतर्गत बिलोंग करते हैं। Because there are so many applications to choose from and because not every user needs all them, Microsoft groups the application together in collection called suites. Their suite of application for students, a suite for home and small businesses users, and a suite for large corporation. There is even a suite for schools. Each of these suites is priced based on what's included in it. तो अगले वाले स्लाइड में मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो आपका माइक्रोसॉफ्ट है इसके अंतर्गत बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि सारे एप्लीकेशन कोई यूज़र प्रयोग में लाए। तो हमारा माइक्रोसॉफ्ट का जो प्रोडक्ट है इसे हम लोग स्वीट्स बोलते हैं। स्वीट माने बट, गट्ठर या बंडल होता है। तो इसमें बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं और ये जो स्वीट आएगा ये स्टूडेंट्स के लिए आएगा, घर के उद्देश्य के लिए आएगा, छोटे व्यवसाय के लिए आएगा, या अगर कोई लार्ज कॉरपोरेशन है तो उनके लिए आएगा। और हर का प्राइस अलग अलग है, ये एक पेड सॉफ्टवेयर है। तो जैसा आप माइक्रोसॉफ्ट प्रोडक्ट परचेज करेंगे उस तरीके से आपकी कास्ट आती है। अभी मैं बात कर लेता हूं कि माइक्रोसॉफ्ट Office का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है। तो देखिए, हमारा एम एस Office जो है ये भी कई सालों से चल रहा है। समय दर समय Office के प्रोडक्ट में बदलाव किया आता है तो नए वर्जन्स आते हैं। तो इस समय का जो लेटेस्ट वर्जन है वो हमारा Office 2019 है। पर इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट ने एक और प्रोडक्ट नया लॉन्च किया है 365 करके, और ये जो है ये वेब बेस्ड होता है और ये प्रेजेंट टाइम में हमारे Office के लेटेस्ट वर्जन है Office 2019 या माइक्रोसॉफ्ट 365। और ये 1988 से हमारे बीच यूज हो रहा है Office का। ये एक लिटिल मैंने हिस्ट्री बताने का काम किया। अब मैं थोड़ा सा बात कर लूँ कि जो हमारा एम एस Office है उसके अंतर्गत बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं, तो किन एप्लीकेशन का क्या यूज़ होता है थोड़ा वो देख लेते हैं। तो देखिए, इसमें एक आता है वर्ड। तो हमारा जो वर्ड आएगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, इसका यूज़ होता है डॉक्यूमेंट्स बनाने के लिए। तो अगर आपको कोई रिज्यूम लिखना है, आपको कोई एप्लीकेशन टाइप करना है, कोई रिपोर्ट बनाना है, प्रोजेक्ट टाइप करना है, एग्रीमेंट टाइप करना है, कोई दस्तावेज बनाना है, तो उसके लिए हम लोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का प्रयोग करते हैं। वहीं इनका एक प्रोडक्ट है पावर पॉइंट, बहुत ही पॉपुलर है, आप भी जानते होंगे। ये प्रेजेंटेशन बनाने के लिए होता है। ऐसे ही एक स्प्रेड शीट सॉफ्टवेयर आता है एक्सेल, जो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली है। हम मेरा जो मानना है कि Office के जितने भी प्रोडक्ट हैं उनमें एक्सेल ज़्यादा ऑफिशियल काम के लिए यूज किया जाता है। ये एक स्प्रेड शीट सॉफ्टवेयर है। ये डेटा को स्टोर करने के लिए, ऑर्गेनाइज करने के लिए, मैनिपुलेट करने के लिए, एनालिसिस करने के लिए, डिसीजन लेने के लिए यूज किया जाता है। वन ड्राइव का हम लोग प्रयोग करेंगे डेटा को ऑनलाइन स्टोर कराने के लिए। ऐसे आपका वन नोट होगा, पब्लिशर होगा, आउटलुक होगा, एक्सेस होगा, तो ये सारे हमारे Office के प्रोडक्ट हैं। पर जनरली होता क्या है कि Office में हमें तीन प्रोग्राम आना ही होता है। एक होगा वर्ड, एक होगा पावर पॉइंट, एक होता है हमारा एक्सेल। ये वाले जो प्रोडक्ट हैं ये एडिशनल है, अगर सीख लेते हैं तो ज़्यादा अच्छी बात है। पर अगर आप कहीं इंटरव्यू में गए हैं और आपसे पूछा गया है कि आपको Office आता है, तो इसका मतलब वो ये चाहता है कि आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल आना चाहिए। तो अब हम लोग आगे के वीडियो में बारी-बारी इन्हीं तीन प्रोडक्ट को पढ़ने वाले हैं। मेरा खुद का जो अनुभव है उसमें मेरा मानना है कि एक्सेल सबसे ज़्यादा पावरफुल है। तो मैं अगला जो tutorial स्टार्ट करूंगा वो हमारा एक्सेल का होगा और एकदम बेसिक से पढ़ाते हुए जो एडवांस एक्सेल के फीचर्स हैं वो सारे के सारे आपको आगे के tutorial में मिलेगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज का जो Office का Introduction था ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके बेल आइकन को जरूर लीजिए, जिससे मैं कोई नया वीडियो बनाऊं तो उसका अलर्ट आपको तुरंत मिल जाया करे। तो आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूं। जल्द ही मैं आपके लिए नया फ्रेश वीडियो लेके आऊँगा। आपका दिन शुभ हो।